लिबर ओफिस राइटर दे, find and replace, and auto-correct feature दे, spoken tutorial वीच तो अड़ा स्वागत है इस tutorial वीच असी जानांगे Finds and Replace Spell check, auto-correct इस tutorial वीच असी, लिबर ओफिस सूर्ट वर्जन 3.3.4 अते Ubuntu Linux 10.4 operating system दा अस्तमाल करांगे हुन राइटर वीच, find and replace बटन दे बारे जानांगे ए टेक्स्ट नू लबदा है, अते उस दी बदली करता है होर जानकारी लई, असी उधारन लवांगे सब तो पहला resume.odt file खोलो हुन edit option दे क्लिक करके, find and replace दे क्लिक करो जा फिर वस बटन उते क्लिक करो, जो standard toolbar वीच है हुन तुसी dialogue box देखोगे, जिस वीच search for, अते replace with field hunt हुन जो text लबना है, वो search for field वीच लिखो, अते enter करो उधारन लई, अगर असी लबना होवे, वी text वीच रमेश किते किते लिख्या है तु सर्च for field वीच रमेश लिखो, हुन find all बटन ते क्लिक करो हुन तुसी देखो, जिते भी रमेश लिख्या है, वो highlight हो गिया है replace with field वीच वो text अंटर करो, जिस नल मजूदा text बदलना है उधारन लई, जिमें तुसी text वीच रमेश दी था, मनीश बदलना है हुन replace with tab वीच मनीश टाइप करो, replace all बटन उते क्लिक करो हुन हर जगा रमेश दी था, बदल के मनीश लिख्या जावेगा डालोग बॉक्स दी नीचे more option बटन है, उसनू क्लिक करो more option हेट कुछ खस, find and replace option हन इस वीच एक background option है, जो की text वीच थलने ते उपर तक text लबन लई मदद करदा है, अधि current selection है, जो की सिर्फ select कीते गए text नू ही भालदा है, इस दे वीच कुछ advanced option ने, जिमें regular expressions, search for style आ दी तिन होर options हैं, जो dialogue box दे सज्जे पासे देख सकते हो ओ हन attributes format अते no format एस अनू कई तरह दिया, उच find and replace option देन दे हन इसनू होन बंद करो, इना दी होर जानकारी असी advanced tutorial विच हासल करांगे find and replace feature दे बारे जानकारी, लैन तो बाद असी spell check बारे जानांगे spell check पूरे text जा selected text विच्चों शब्दा दिया गल्तियां कड़न दे कम आउंदा है spell check करसर दी मुझूदा position तो लेके document जो selected text दे आन तक काम करता है spell check नू document दे शुरुआत तो लागो करन दी विच ओन कार सकते हो spell check शब्दा विच गल्तियां लब्दा है अते user dictionary विच नवे शब्द दी जोड करन दा विकल्प देन दा है हुन देखिए एक इवे वर्तिया जानदा है spell check फीचर हर भाशा विच वखरा है उधारन लई क्लिक करो tools option ते जो की menu bar विच है ते फिर क्लिक करो options उते हुन dialogue box विच language settings ते क्लिक करो अते आखिर विच languages ते क्लिक करो user interface विच default option हमेशा English USA होनी चांदी है local setting field विच दिते गए down arrow chin ते क्लिक करो अते उस्तो बाद English USA option ते क्लिक करो western field विच default language दे रूप विच English India सेट हो गया है क्योंकि English India दा शबत कोश spell check कोल नहीं है इसलिए असी default language बदल के English USA करांगे western field विच down arrow chin ते क्लिक करो अते पर English USA option ते क्लिक करो आखिर विच OK बटन क्लिक करो हुन असी देखन लई तेयार हां कि spell check फीचर English USA language विच किस तरह काम करता है spelling and grammar फीचर वर्तन लई auto spell check option दा enable होना जिरूरी है टूल बार विच दित्ते auto spell check बटन ते क्लिक करो अगर वो पहले तो ही enabled नहीं है साधी resume.odt file विच mother's occupation दे हेट असी housewife शबद दे गलत spelling पर दे हां हर swipe टाइप करके space bar एंटर करो तुसी देख सकते हो कि गलत शबद दे थले लाल लाइन है हुन cursor नू हर swipe शबद तिल ले जाके spell check अति grammar आइकन उते क्लिक करो जो की standard toolbar विच है not in dictionary box विच असी उच शबद नू वेक दे हां गलत शबद लाल रंग विच आ जावेगा वते सानू सजेशन box विच कई सुजाओं दस्से जानगे जिनना विचो असी सही शबद दी चोन करनी है suggestion box विच housewife शबद नू क्लिक करके change बटन ते क्लिक करो नवा छोटा dialogue box खुलदा है उस दे विच ओके बटन ते क्लिक करो हुन text विच सही शबद आ जावेगा कीते गए बदलावान नू undo करो चलो हुन जानिये एक होर standard toolbar option दे बारे जिज़दा नाम है autocorrect ए spell check feature दा एक extension है ए मेनू बार विच दित्ते गए format option दे drop down मेनू दे विच मजूद है साड़ी option दी चोन दे हिसाब नल autocorrect अपने आपी file नू format कर दिन्दा है इस option दी चोन autocorrect option दे क्लिक करके हुन दी है autocorrect dialogue box खुल जावेगा autocorrect feature तोड़े लिखते लिखते ही आपने आप गलतियां ठीक कर दिन्दा है option tab दिज दित्ती गई options दी चोन दे हिसाब नाली तोड़ी गलतियां ठीक हुन दिया हन होर भी कई तरह दे autocorrect options ने जिमें delete spaces at the end and beginning of paragraph, ignore double spaces अते होर कई options हुन एक कुधारन लेके देखिए एक किमें हुन्दा है resume file वीच जाके असी कुछ शब्द single space चटके अते कुछ होर शब्द 2 जा तिन spaces चटके टाइप करांगे हुन सारे ही text दा चोन करो menu bar वीच format बटन ते क्लिक करो auto correct ते क्लिक करो जो की drop down menu वीच है हते फिर सब menu वीच दिते गए auto correct option ते क्लिक करो options टैप ते क्लिक करो हुन ignore double spaces दा चोन करके वोक के बटन क्लिक करो अगली बार असी जदो टाइप करांगे computer आपने आप ही double spaces नहीं लवेगा चलो करसर नो मनीश नामते रख दे हां अते की बोर्ड उते space बार नो दो बार दब दे हां तुसी देखोगे की करसर सिर्फ एक space ही अग्यवद्या है जानी की double space allow नहीं होई है सिंगल स्पेस तु बात तुसी सर नेम दे कुमार टाइप करो आटो करेक्ट एक शबद जा उज़े संखेब रूप पिछ लिखे गए टेक्स नो विस्तार ना लिखने दी काबलियत भी रखदा है एटाइप करन दी मेनत नो घटांदा है क्योंकि ए लंबे शबदा दे शॉर्ट कट बढ़ावन दी सहूलियत देंदा है उधारन लई resume.odity file वी कई ऐसे शबद हो सकदेने जो की बार-बार text विच इस्तेमाल होंदे हन बार-बार इको ही शब्द जा वाक नू टाइप करना मुश्कल काम लगदा है मन लो कि असी ए text this is a spoken tutorial project बार-बार आपने document विच लिखना होए जा असी संखेप रूप वाला शबद बढ़ावांगे जो की सिद्धा साड़े जरूरत मन text विच बदल जावेगा देख दे हां की stp कि में आपने आप spoken tutorial प्रोजेक्ट विच बदल जावेगा हुन तुसी format option ते क्लिक करो जो की menu बार विच है फिर auto correct option ते जाके auto correct options ते क्लिक करो एक dialogue box खुलदा है उस विच replace टैप ते क्लिक करो ए जांच लवो की English USA पाशादा ही चोन होया है हुन replace field विच stp टाइप करो जो की असी संखेब शब्द बढ़ावना चान्दे हां हुन with field विच टाइप करो spoken tutorial प्रोजेक्ट जो संखेब शब्दनों replace करेगा डायलोग box विच नमे बटन ते क्लिक करो तुसी वेक सक्दे हो की entry replacement table विच हो गई है हुन ok बटन क्लिक करो हुन जदो ही असी this is a stp टाइप करके संखेब बार दबागे विखाँगे की stp दा संखेब रूप अपने आप ही spoken tutorial प्रोजेक्ट विच बदल जावेगा जदो एक शब टेक्स्ट विच बार बार दुराया होवे एफीचर काफी लाबदायक साबत होंदा है हुन कीते गए बदलावा नू undo करो एस अनू liberal office दे spoken tutorial दे अंत विच ले आया है साराश विच असी सिक्या points and replace spell check, autocorrect comprehensive assignment writer विच दस्या गया text type करो this is a new document the document deals with find and replace हुन text with document word नू file word नाल finds and replace करो अपने document विच टेक्स शब्दे spelling बदल के txt लिखो हुन spell check feature दे इस्तेमाल करके txt दे spelling ठी करके txt करो English USA नू अपने default भाषा करो हुन autocorrect feature दे इस्तेमाल नाल this is liberal office writer दा संखेप रूप TLW बढ़ाओ अते इस्तेमाल करो दित्ते गए लिंक ते तुसी वीडियो देख सक्दे हो ये तोनू spoken tutorial बारे विस्तार विच जानकारी देवेगा internet दी प्रयाप bandwidth ना हुवे ता इस्ते वीडियो डाउनलोड करके भी वेख सक्दे हो spoken tutorial project team spoken tutorial वीडियो दा इस्तेमाल करके वरक्शाप चलान दे हन जो कोई पागलैन वाला online टेस्ट पास करदा है उसनू certificate दित्ते जान दे हन होर जानकारी लई लिखो contact at spoken-tutorial.org spoken tutorial project talk to a teacher project दा इक हिस्सा है ए प्रोजेक्ट दा national mission on education ICT MHRD भारत सरकार द्वारा स्मर्थित है इस mission दी होर जानकारी spoken-tutorial.org slash nmeict-intro उते मौजूद है हर्मन सिंग द्वारा लिखी गई script किरन कोशला दी आवाज वीच त्वाडे सामने हाजर होई साडे नाल जुडनली तन्यवाद